चालाक चूहा। एक दिन एक बिल्ली को चूहा मिला। बिल्ली ने सोचा, आज मुझे अच्छा भोजन मिल जाएगा। चूहे को पकड़कर बिल्ली उसे खाने ही वाली थी। चूहे ने विनती की, जरा एक मिनट रुको और मुझे सुनो। बिल्ली ने चूहे को टोकते हुए कहा, जल्दी बोलो। मुझे बहुत भूख लग रही है। पहले तुम मुझे देखो। क्या मेरे शरीर में हड्डियों के सिवाय तुम्हें कुछ मांस दिख रहा है? पिछले कई दिनों से बिना भोजन के मैं भूखा मर रहा हूँ। अभी मुझे खाने से तुम्हारी भूख नहीं मिटेगी। चूहे ने कहा, तो क्या मैं तुम्हें एक उपाय बताता हूँ। कुछ दिनों के लिए तुम मुझे अच्छा भोजन खिलाओ। मैं मोटा हो जाऊँगा। तब तुम मुझे खा सकती हो। चूहे ने कहा। बिल्ली को यह उपाय अच्छा ही लगा। किंतु शक भी हुआ कि लेकिन मैं तुम्हें छोड़ दूँगी तो तुम भाग जाओगे। अगर वैसी बात है तो मुझे बाँस की टोकरी में रखकर मेरी निगरानी करना। चूहे ने सुझाया। बिल्ली मान गई। चूहे को एक बाँस की टोकरी में रखकर बिल्ली तरह तरह की चीजें खिलाती रही। चूहा बिल्ली की दी हुई सारी चीजों को खाने के साथ साथ बाँस को भी रोज रोज थोड़ा थोड़ा कुतरने लगा। एक दिन बिल्ली ने चूहे से पूछा, क्या तुम मोटे हो गए हो? चूहे ने उत्तर दिया, अभी नहीं। दो दिन और सब्र करो। ऐसे कई दिनों तक चलता रहा। कुछ दिनों के बाद चूहा ने टोकरी में से अपने निकल जाने लायक बड़ा छेद कर लिया। अगले दिन टोकरी में भोजन डालते समय बिल्ली ने अपना प्रश्न दोहराया। लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। बिल्ली ने टोकरी में देखा। उसमें बड़ा छेद था। चूहा नहीं दिखा। बिल्ली को समझ में आया कि हमें किसी चूहे को टोकरी में रखकर भोजन नहीं खिलाना चाहिए। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि संकट आने पर हमें उससे निकलने का उपाय ढूंढना चाहिए।